हेलो बच्चों, विनिंग एज स्टडी पॉइंट में रोहित कुमार आपका स्वागत करते हैं। आज मैथ की फर्स्ट क्लास है आपकी, जिसमें ट्वेल्थ के सेक्शन को पूरा कवर किया जाएगा, NCERT plus some important questions. इसमें ये सारे चैप्टर्स जितने भी आपके थर्टीन चैप्टर्स हैं मैथ में, जितने भी थर्टीन चैप्टर हैं आपके मैथ में जो एनसीईआरटी के हैं, और प्लस जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं एग्जाम ओरिएंटेड, एग्जाम से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो मैं सारे कवर कर दूँगा। क्लास आपको सारी ऑनलाइन अवेलेबल है और ये बहुत ही आपको, जैसा कि मैंने इससे पहले वाली वीडियो में बताया था, आपको बहुत ही नॉमिनल रेट दस रुपये में आपको चैप्टर्स आपको अवेलेबल किए कराए जा रहे हैं और सारे के सारे चैप्टर्स आपको एनसीईआरटी के टॉपिक वाइज और प्लस सम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उसमें कुछ जोड़ रहा हूं मैं अपनी तरफ से, जिसमें आपको सारे के सारे चैप्टर इजीली कवर हो जाएंगे, एग्जाम की पूरी तैयारी हो जाएगी आपकी। आपको बिल्कुल भी टेंशन ये नहीं लेने कि इन चैप्टर में से क्या इंपॉर्टेंट है क्या है, आपको इतना करा दिया जाएगा कि आप एग्जाम में जाके हंड्रेड स्कोर ईजिली कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें आपको कवर कराई जाएंगी, जिसमें आपको ये पता है कि हमारे पास अभी ट्वेल्थ में थर्टीन चैप्टर हैं। फर्स्ट रिलेशन एंड फंक्शंस, जो आपने इलेवेंथ क्लास में भी पढ़ा है, उसी का थोड़ा अब अपग्रेड वर्जन आएगा इसमें। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस, इसमें क्या होगा, जो आपने ट्रिग्नोमेट्री इलेवेंथ क्लास में पढ़ी थी उन्हीं के बेस पे अब उसका इनवर्स निकाला जाएगा। मतलब अब तक आप जिसकी भी वैल्यूज निकालते थे, अब उसमें आप एंगल्स की वैल्यू निकालना शुरू करेंगे, और भी बहुत सारी बातें हैं इसके अंदर। प्लस मैट्रिसेस, ये एक बिल्कुल ही नया डिफरेंट टॉपिक है जिसको सीखने में बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इजी टॉपिक में से एक है। डिटर्मिनेंट्स, ये भी बहुत इजी टॉपिक है, इसी से रिलेटेड है। और यहां से आपका आता है चैप्टर नंबर सिक्स टू नाइन, ये आपका पूरा का पूरा कैलकुलस सेक्शन है। कैलकुलस सेक्शन सबसे ज्यादा वेटेज रखता है आपका और सबसे ज्यादा महंगे चैप्टरों में से एक है, जो कि आपको सेकंड बुक और फर्स्ट बुक दोनों को मिला के सिक्स से नहीं फाइव से, five six seven eight nine. Fifth chapter continuity and differentiation, differentiability, ये चैप्टर आप लोगों ने इलेवेंथ क्लास में थर्टीन चैप्टर जिसे लिमिट एंड डेरिवेटिव के नाम से था उसे पढ़ा है, बस उसी का एक नया अपग्रेड वर्जन ये भी है। फिर उसी से रिलेटेड इसके एप्लीकेशंस हैं कि कैसे कैसे इनका यूज है। फिर सेवंथ चैप्टर इंटीग्रेशन, जिन बच्चों के पास साइंस होगी भाई वो आप आपने देखा होगा कि कैसे इंटीग्रेशन किया जाता है फिजिक्स में। बाकी कॉमर्स स्टूडेंट्स जो हैं उनके लिए एक बहुत ही नया टॉपिक है ये।
एप्लीकेशंस ऑफ इंटीग्रल्स इन्हीं के यूजेस हैं। डिफरेंशियल इक्वेशंस ये एक नए टाइप का है जिसको अभी इसमें भी इंटीग्रेशन ही यूज होगी, लेकिन एक नया टाइप, टाइप का टॉपिक है। वेक्टर अलजेब्रा फिजिक्स वाले बच्चों ने पढ़ा होगा, कॉमर्स वाले बच्चों के लिए भी ये नया होगा। थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री ये भी आपके पास एक नया टॉपिक है, लेकिन आप लोगों ने इलेवेंथ में इसके कुछ पार्ट्स पढ़ लिए हैं। लीनियर प्रोग्रामिंग ये बिल्कुल सेम आपके इलेवेंथ के सिक्स चैप्टर जैसा ही है, बस कुछ नए पॉइंट्स जुड़े हैं और उसको हमें पढ़ना है। प्रोबेबिलिटी ये आप शुरू से पढ़ते आ रहे हो नाइन्थ क्लास से, बस इस बार क्या है, जैसा कि आप हर क्लास में लगातार देख रहे हैं कि कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चेंज आ रहा है, उसी तरीके से प्रोबेबिलिटी में इस बार भी थोड़ा सा चेंज है। तो इस तरीके से हमारे ये पूरे थर्टीन चैप्टर कवर किए जाएँगे NCERT plus some important previous years questions. अच्छा, अब एक बात और, कुछ बच्चों को अभी भी ये डाउट है कि सर अप्लाइड मैथ आ गई है क्या हमारे पास? नहीं भाई, ऐसा कुछ नहीं है, अप्लाइड मैथ अभी आपके पास नहीं है। अब जो बच्चे टेंथ से इलेवेंथ में गए हैं उनके पास अप्लाइड मैथ आने के चांसेस हैं। ये नहीं कि आपके पास भी अप्लाइड मैथ आएगी, अभी नहीं, अभी आपके पास वही ओल्ड जो पुरानी चल रही थी वही मैथ आपके लिए चलेगी। अभी बिल्कुल भी ऐसा नहीं सोचेंगे आप कि हाँ हमें अप्लाइड मैथ मिल जाएगी, अभी ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा है। अप्लाइड मैथ उन बच्चों को मिलेगी जिन बच्चों के पास अब जाके वो इलेवेंथ में अप्लाइड मैथ लेंगे, फिर उनके पास नेक्स्ट ईयर से ट्वेल्थ में आएगी। ठीक, तो फिलहाल आज बिना टाइम वेस्ट किए मैट्रिसेस की क्लास शुरू की जा रही है। सबसे पहले मैट्रिसेस के क्लासेस को मैं शुरुआत करने जा रहा हूं, तो फटाफट आप लोग देखेंगे कि चैप्टर शुरुआत करी जा रही है। हाँ जी बच्चों, अब आपके सामने मैट्रिसेस चैप्टर की शुरुआत होने जा रही है। अब सबसे पहले आपको यह बताया जाएगा कि मैट्रिसेस आखिरकार क्या कहना चाहता है, क्यों इसको पढ़ना जरूरी है। पहली बात, मैट्रिसेस क्या है? एक ग्रुप है, एक ग्रुप है किस चीज का? रॉ का और कॉलम का, कॉलम का, ग्रुप का और कॉलम का। हाँ जी, ग्रुप और कॉलम ये क्या चीज है, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए। देखिए, अगर आपसे एक क्लासरूम के अंदर डेस्क लगाने के लिए बोले गए हैं, जैसा कि आप अपने क्लासरूम में डेस्क लगे हुए देखते हैं, तो आपने क्या देखा कि जब आप भाई हॉरिजॉन्टली ऐसे करके बैठ रहे हैं, इस तरीके से जा रहे हैं, इस तरीके से जा रहे हैं, तो ये आपका कौन है भाई? लेफ्ट टू राइट जाने वाले आपके सारे के सारे कौन है? रोज है। जबकि अगर आप अपनी आँखों के सामने, यानी आपने देखा और आपके आँखों के सामने बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन आ रही है, यहाँ पे आप खड़े हैं तो आपके सामने ये पूरा, यहाँ पे आपका फ्रेंड खड़ा है, आपके आंख, उनके आँखों के सामने, उनके आँखों के सामने, इस तरीके से जब बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में इस तरीके से चल रहे हो तो वो आपके लिए क्या बन जाएँगे? वो आपके लिए बन जाएँगे, यानी वर्टिकल अगर फेज में है तो वो बन जाएँगे कॉलम, और अगर हॉरिजॉन्टल फेज में है, अगर हॉरिजॉन्टल फेज में है तो वो क्या बन जाएँगे? रो। वो क्या बन जाएँगे? रो। सीधी सी बात है, आपको क्या देखना है? आपको अपने नोटबुक में देखना है। नोटबुक में जब आप लिखते हैं तो वो रो के हिसाब से लिखते हैं। किसके हिसाब से लिखते हैं? रो के हिसाब से, left to right, left to right. और जब आपके पेजेस में एक लाइन होती है सीधी जो सेक्शन करती है पेज को, वो आपके लिए किसका काम करती है? कॉलम का। तो इसी तरीके से जितनी भी चीजें आपको हॉरिजॉन्टली मिले, लेफ्ट टू राइट जाती हुई मिले, वो सारे आप रो कहेंगे उन सभी को। और जितनी भी चीजें आप वर्टिकली देखेंगे, सीधे सीधे देखेंगे, अपने आँखों के बिल्कुल परपेंडिकुलर, बिल्कुल सीधे में देखेंगे, तो भाई उसे हम क्या कहेंगे? वर्टिकल कॉलम। क्या कहेंगे? कॉलम। रो को मैट्रिसेस में आई से डिनोट किया जाता है, जबकि कॉलम को स्मॉल जे से डिनोट किया जाता है। अब हमें इन्हीं को रिप्रेजेंट करना है, तो जरा फटाफट देखेंगे। ये तो एक अंडरस्टैंडिंग वाली बात हो गई, लेकिन अब मैथ से रिगार्डिंग अगर हम बात करें तो कैसे बात करेंगे, देखेंगे जरा। हाँ जी, सबसे पहले देखिए, अगर मैं मान लीजिए कोई मैट्रिसेस लिख रहा हूँ ए, ये हमारे पास कॉलम, ये मैट्रिसेस के लिए ब्रैकेट्स है, इन ब्रैकेट्स का इस्तेमाल किया जाता है। अब जैसे मान लीजिए मैंने लिख दिया भाई A B C D E और एफ और F, A B C D E और एफ। तो अब इनमें बात आती है कितने रो हैं, बात आती है कितने कॉलम हैं। अब row cross, row cross column जब हम फाइंड करते हैं तो उसे हम बोलते हैं ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स। क्या बोलते हैं? Order of matrix. कब? रो क्रॉस कॉलम। या ये मल्टीपल नहीं है अभी, अभी ये क्रॉस है, मतलब ये बता रहा है कि कितने हमारे पास रो हैं और कितने हमारे पास कॉलम हैं। तो इसको देखिए, अगर आप इसको देखेंगे तो आपको ये वह एक हॉरिजॉन्टल एक, दूसरे पे आएँगे हॉरिजॉन्टल दो, तो कितने रो मिले हमें? हमें रो मिले भाई दो।
एक और ये दो, हमें दो रो मिल गई, ठीक है। अब बात आती है कॉलम, तो कॉलम मैंने बताया था कैसे, सीध में देखना है, एक दो तीन, तो कॉलम कितने हो गए तीन। तो अगर आपसे कोई मैट्रिक्स का ऑर्डर पूछ ले तो बस आपको देखना है कितने रो है, दो रो है, कितने कॉलम है, तीन कॉलम है, तो उसका ऑर्डर क्या हो गया टू क्रॉस थ्री, उसका ऑर्डर क्या हो गया टू क्रॉस थ्री। एक और एग्जांपल लेते हैं छोटा सा, मान लीजिए बी ले लिया हमने, हमने ले लिया one two three four five six, हमने ये एक मैट्रिक्स आपके सामने ले लिया। अब आपसे बोला गया हाँ जी इसका ऑर्डर बताइए, तो आपने तुरंत कहा कि हाँ जी ऑर्डर का मतलब होता है रो क्रॉस कॉलम। ऑर्डर का मतलब क्या होता है, रो क्रॉस कॉलम। हाँ जी, तो रो कितनी है पता करेंगे, एक दो तीन, हाँ जी थ्री रोज है। हाँ जी कॉलम कितने हैं, वर्टिकल देखेंगे, एक दो, कितने कॉलम है दो, तो भाई इसका ऑर्डर क्या बन गया, इसका ऑर्डर बन गया थ्री क्रॉस टू, इसका ऑर्डर क्या बन गया थ्री क्रॉस टू। अच्छा थ्री कौन है, रो है, कॉलम कौन है, टू है। अच्छा अब कुछ बच्चे बोलेंगे कि सर इसको टू क्रॉस थ्री क्यों नहीं लिख सकते, सर इसको थ्री क्रॉस टू क्यों नहीं लिख सकते। लिख सकते हैं सब कुछ, लेकिन देखिए हर चीज का एक सीक्वेंस होता है, तो हमेशा मैट्रिक्स के ऑर्डर को लिखने का जो सीक्वेंस होता है वो रो क्रॉस कॉलम होता है। मतलब हमेशा रो को पहले रखना है और कॉलम को बाद में रखना है, रो को पहले रखना है, कॉलम को बाद में रखना है। ये हमेशा सीक्वेंस वाइज चलता है, ऐसा नहीं कि हम कभी भी किसी को उठा के रख देंगे। तो हमेशा एक सीक्वेंस बनाया गया है कि जब भी हम किसी मैट्रिक्स का ऑर्डर पता करेंगे तो रो को पहले रखेंगे और कॉलम को बाद में, रो को पहले रखेंगे, कॉलम को बाद में, ठीक है। और इसी प्रकार अगर जब आप इस क्रॉस को कहोगे मल्टीपल, तो मल्टीपल शब्द का यूज करते ही आप यहां पे यूज करेंगे फिर क्या भाई, नंबर ऑफ एलिमेंट्स। क्या यूज करेंगे, नंबर ऑफ एलिमेंट्स। और नंबर ऑफ एलिमेंट्स का मतलब होता है रो मल्टीप्लाई में कॉलम, मल्टीप्लाई में कॉलम। रो कितनी है इसकी टू, कॉलम कितने हैं इनके three, answer three into two into three six, यानी सिक्स एलिमेंट है। चाहे तो आप चेक कर सकते हैं, एक दो तीन चार पांच छह, देख सकते हैं आप सिक्स एलिमेंट्स हैं इसके अंदर। इसमें भी ऐसा ही है, आप पता कर सकते हैं, ठीक है जी। नंबर ऑफ elements, row multiple. देखिए अब मैं क्रॉस यूज नहीं कर रहा हूं, अब मैं यूज कर रहा हूं मल्टीपल कॉलम। रो कितने हैं? थ्री, कॉलम कितना है? टू, मल्टीपल सिक्स। आप चाहे तो चेक करेंगे, एक दो तीन चार पांच और ये छह, आपके पास पूरे के पूरे छह एलिमेंट्स आ गए। तो हमने क्या देखा कि अगर हमारे पास ये सारे कंटेंट दिए गए हो तो हम इसका पहले बेसिक्स पता कर लेंगे। क्या कि जो मैट्रिक्स हमें दिया है उसका ऑर्डर क्या है, ऑर्डर से हमें क्या पता चलेगा कि उसके अंदर कितने रो हैं और कितने कॉलम हैं। फिर अगर हम उनको आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमें क्या पता चलेगा, नंबर ऑफ एलिमेंट्स। क्या पता चलेगा? नंबर ऑफ एलिमेंट्स कि हाँ जी, number of elements is equal to row into में column is equal to two into three is equal to six. ये हमारे पास इतनी डिजिट आ जाएगी। अच्छा बच्चों, अब यहां तक तो आपको क्लियर हो गया होगा कि हमने यहाँ पे क्या किया है। अच्छा, शायद कुछ बच्चों को प्रॉब्लम आ रही है, वो कह रहे हैं कि क्लियर दिख नहीं रहा यहाँ नीचे का, तो मैं एक बार दोबारा लिख देता हूँ, एक बार इसको दोबारा लिख देता हूँ। ठीक, अगर आपने ये नोट कर लिया होगा तो ये मैं दोबारा लिख देता हूँ। Number of elements is equal to row into column, two into three six. और यहां पे भी कुछ बच्चों को प्रॉब्लम हुई थी, number of elements row into column three into two six. ठीक, अब तो सभी बच्चों को क्लियर नजर आ रहा होगा। चलिए अब मैं इसके अगले पड़ाव पे चलता हूं। अगला पड़ाव क्या है इसका कि हाँ जी, अब ये तो हमने बना लिया, क्या हमने पता कर लिया कि रो है, हाँ जी कॉलम है। रो को कैसे पहचानते हैं ये भी पता कर लिया, कॉलम को कैसे पहचानते हैं ये भी पता कर लिया। अब किसकी बारी है? अब बारी ये है कि अगर हमें कोई कंडीशन दे दी जाए रो और कॉलम के लिए तो हम उससे मैट्रिक्स कैसे बना सकते हैं। भाई ये तो मैट्रिक्स दिया हुआ है हमें पहले से ही, ये मैट्रिक्स तो हमें दिया गया है, कह रहा है भाई ऑर्डर पता करो, नंबर ऑफ एलिमेंट पता करो। लेकिन अब बात किस चीज की आती है? अब बात आती है कि भाई हम अब की बार ना आपको नंबर ऑफ एलिमेंट्स पहले से ही दे रखे हैं, ऑर्डर पहले से ही दे रखा है, लेकिन मैट्रिक्स नहीं दिया। आपसे कहा गया मैट्रिक्स पता करो। तो लीजिए, बहुत सिंपल केस है आपके सामने, ये मैं करने जा रहा हूं, फटाफट देखेंगे।
चलिए अब देखिए एक बहुत सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं। जैसे मान लीजिए आपको मैट्रिक्स बनाना है ए मैट्रिक्स, ठीक है। मैट्रिक्स के नीचे दिया गया आपको आई और साथ में दिया गया जे। अब क्यों दिया गया भाई आई जे, तो सर, जरा सही से समझेंगे। इस आई का मतलब है जो रो को रिप्रेजेंट करता है, और इस जे का मतलब है, अभी बताया था, जो कॉलम को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है जी, कॉलम को रिप्रेजेंट करता है। आपको कंडीशन क्या दी गई है? आपको कंडीशन दी गई है कि आप एक थ्री क्रॉस टू का मैट्रिक्स बनाइए। आपको क्या कंडीशन दी गई है कि आप एक थ्री क्रॉस टू का मैट्रिक्स बनाइए। कौन सा मैट्रिक्स? ए मैट्रिक्स बनाना है। अब आप देख सकते हैं आप कि आई का मतलब तीन, यानी कि रो तीन चाहिए हमें, जे का मतलब कॉलम, मतलब कॉलम कितनी चाहिए हमें, टू। यानी ऐसा मैट्रिसेस बनाओ, ऐसा मैट्रिसेस बनाओ। हाँ जी बच्चों, तो हम थे A, A matrix I J, I row को, जे कॉलम को, यानी कि हमें ऐसा मैट्रिक्स तैयार करना है जिसमें रो तीन हो और कॉलम दो हो। लेकिन ये तो हो गया ऑर्डर। अब बात आती है कंडीशन की कि हाँ जी आपको कंडीशन किस कंडीशन पर, किस कंडीशन पर आपको मैट्रिक्स तैयार करना है। तो आपको कंडीशन दी गई है आई प्लस जे, यानी रो को कॉलम के साथ ऐड करना है। रो को कॉलम के साथ क्या करना है, ऐड करना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आपको ए मैट्रिक्स बनाना है जिसके अंदर रो कितनी हो तीन, कॉलम कितने हो दो। तो अगर ऐसी बात है तो जरा ध्यान से सुनेंगे बच्चों। कितनी रो चाहिए हमें, तीन रो चाहिए। कॉलम कितनी चाहिए हमें, दो कॉलम चाहिए। तो अगर हमें तीन रो बनानी है और कॉलम दो बनानी है तो आप जरा ध्यान से सुनेंगे क्या करना है हमें, ए मैट्रिक्स बनाना है। तो देखिए क्या करेंगे, ए वन वन मतलब क्या हुआ, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम। अगला ए वन टू, इसका मतलब क्या हुआ, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम। अब देखिए कॉलम तो हमें दो से ज्यादा चाहिए ही नहीं, तो क्या हम ए वन थ्री लेंगे? नहीं ले सकते। क्यों? क्योंकि फर्स्ट रो तो चाहिए लेकिन कॉलम थर्ड नहीं चाहिए, तो इसलिए ये यहीं खत्म होता है। अब देखिए ए टू वन मतलब सेकंड रो फर्स्ट कॉलम। अब देखिए A two two second row second column, क्या ए टू थ्री की जरूरत है? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि सेकंड रो तो चाहिए लेकिन थर्ड कॉलम नहीं चाहिए। चलिए A three one third row first column, हाँ जी third row first column.
A three two third row second column, बिल्कुल ठीक। ए थ्री थ्री लेंगे ही नहीं, क्यों? क्योंकि थर्ड कॉलम, थर्ड रो तो चाहिए लेकिन थर्ड कॉलम नहीं चाहिए। अब ए फोर वन की जरूरत ही नहीं है क्योंकि फोर जैसा कहीं इस्तेमाल नहीं है, तो ये हमारे पास ये आ गया। A one one, A one two, A two one, A two two, A three one, A three two. अब इसका मतलब क्या है? वन वन का मतलब first row first column, one two का मतलब first row second column, two one का मतलब second row first column, two two का मतलब second row second column, three one का मतलब third row first column, three two का मतलब थर्ड रो सेकंड कॉलम। अब कुछ नहीं करना, आपको कंडीशन पता है, ए आई जे के लिए कंडीशन आपको दी गई है आई प्लस जे, तो बस आप एक एक करके इनमें से उठाइए। ए वन वन यानी कि आई की जगह पे वन, वन वन का मतलब ए, ये आई को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये जे को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो आई की जगह पे वन, जे की जगह पे वन, आंसर is to. इसी प्रकार ए वन टू क्या बनेगा? हाँ जी, आई की जगह पे वन, जे की जगह पे two, three. A two one, I की जगह पे टू, जे की जगह पे वन, कितना हो गया भाई? थ्री। अब नेक्स्ट ए टू टू, आई की जगह पे टू, जे की जगह पे टू, कितना हो गया? फोर। ए थ्री वन, आई की जगह पे थ्री, जे की जगह पे वन, फोर। ए थ्री टू, तो आई की जगह पे थ्री, जे की जगह पे टू, आंसर फाइव। तो अब हमें बनाना है मैट्रिसेस, तो बस एक मैट्रिक्स बनाना है, तो बस पुट कीजिए। ए वन वन की वैल्यू कितनी फाइंड की आपने? टू। ए वन टू की वैल्यू थ्री, ए टू वन की वैल्यू थ्री, ए टू टू की वैल्यू फोर, ए थ्री वन की वैल्यू फोर, ए थ्री टू की वैल्यू फाइव। तो लीजिए आपके सामने एक ऐसा मैट्रिक्स तैयार हो चुका है जिसकी तीन रो है और दो कॉलम है, तीन रो है और दो कॉलम है, और कंडीशन किसके ऊपर है? आई प्लस जे के ऊपर। तो इस तरीके से एक नॉर्मल, एक बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आपके सामने होगा, ठीक। अब जिन बच्चों को क्लियर हो गया है तो वो आ, अपनी सहमति पूरी तरीके से बता सकते हैं। नहीं, मैं एक क्वेश्चन और ले रहा हूं। क्या हर बच्चे कहेंगे क्या सब सर ऐसा प्लस में भी आ सकता है, माइनस भी तो हो सकता है, मल्टीप्लाई भी तो हो सकता है, डिवाइड भी तो हो सकता है, कोई अदर डिजिट्स भी हो सकती हैं, बिल्कुल डेफिनेटली हो सकती है। तो मैं कुछ क्वेश्चंस को यहाँ पर कवर कर रहा हूं, तो एक बार आप फटाफट इसको देख लेंगे, ठीक, और इसे नोटबुक में अपने नोट कर लेंगे। बाकी मैं अगले क्वेश्चन की तरफ चल रहा हूं। अच्छा, अब जो बच्चे अगर कहते हैं कि हाँ सर हमें यहाँ पे ये वाली बात समझ में नहीं आई, यहाँ पे ये बात समझ में नहीं आई, तो आपको क्या करना है, बहुत ही सिंपल एक काम है। आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप नंबर पर मुझे अपना डाउट भेज सकते हैं और जो भी आपको यहाँ से होमवर्क दिया जाएगा वो भी इस पर अपनी पिक, यानी उसके होमवर्क की अपनी पिक एक लेनी है और इस नंबर पे सेंड कर देना है, ताकि मुझे पता चलता रहे कि हाँ बच्चे लगातार घर पर बैठकर, क्योंकि अभी को पता ही है लॉकडाउन है अभी दिल्ली के अंदर और केसेस काफी बढ़े हुए हैं, तो इसलिए आप अपने घर पे ही रह के अच्छे से पढ़ें, सेफ रहें। और 12th class है, इसमें मेहनत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है बच्चों को और काफ़ी पढ़ाई करनी पड़ती है, तो इसलिए घर पे रह के अपना पढ़ते रहें और जो होमवर्क वाला प्रोसेस है वो रोके नहीं, उसको अपने करें और इस नंबर पे लगातार सेंड करते रहें, ठीक है। और कोई भी डाउट होता है तो मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप करके बताएं कि हाँ जी डाउट है, तो मैं जूम ऐप पर आपके डाउट कवर कर लूंगा। जूम ऐप पे, जूम ऐप पे मैं आपके डाउट कवर कर लूंगा, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन और लेता हूं मैं। अब मान लीजिए आपको मैट्रिसेस बनाने के लिए बोला गया है थ्री इंटू थ्री, यानी सॉरी थ्री क्रॉस थ्री का ऑर्डर आपको ये दिया गया है और कंडीशन दी गई है, और कंडीशन दी गई है आपको बच्चों, कंडीशन बहुत सिंपल सी दी गई है आपको। मान लीजिए टू आई माइनस, या एक काम, हाँ two I minus three J ऐसे दे दी गई है कि हाँ जी अब बताइए क्या बनेगा। तो बहुत सिंपल, हमें कोई घबराने वाली बात ही नहीं है। ए मैट्रिसेस बनाना है, हाँ जी क्या बनाना है, थ्री रो होने चाहिए, थ्री कॉलम होने चाहिए। फिर वही प्रोसेस, बिल्कुल जो पुराना प्रोसेस था पहले वही ए वन वन, क्यों, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम की शुरुआत, ए वन टू क्यों, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम की शुरुआत, A one three first row third column की शुरुआत, A one one, A one two, A one three. क्या ए वन फोर लेंगे? ऑब्वियस सी बात है नहीं। क्यों? क्योंकि फर्स्ट रो तो चाहिए लेकिन फोर्थ कॉलम नहीं चाहिए। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, A two one second row first column, A two two, A two two second row second column, A two three second row third column. चलिए ए टू फोर लेंगे ही नहीं, जब हमने पहले में नहीं किया तो दूसरे में क्यों करेंगे। A three one third row first column, three two third row second column, three three third row third column. तो क्या देख सकते हैं आप सभी, क्या आपके सामने थ्री रोज और थ्री कॉलम्स आपके सामने आ चुकी हैं। ठीक, अब क्या करना है, बहुत सिंपल काम, कंडीशन आपको दी गई है, एक एक वैल्यू यहां से उठाना है और इसमें पुट करना है। लीजिए कंडीशन ए आई जे, जे के लिए क्या कंडीशन दी गई है, two I माइनस थ्री जे। बस सिंपल बच्चों, ए वन वन उठाइए, आई की जगह पे वन, जे की जगह पे वन पुट कीजिए, टू वन जा थ्री वन जा थ्री माइनस वन, ये आ गया सॉल्व होके। ए वन टू, बस टू, आई की जगह पे वन, जे की जगह पे टू, तो ये हो गया टू और ये हो गया six, answer is minus four. अगला ए वन थ्री, टू की जगह पे, आई की जगह पे वन, जे की जगह पे थ्री, टू नाइन, तो हाँ जी कितना बन चुका है ये, ये बन चुका है सेवन। ये कितना बन चुका है सेवन, वो भी कैसा सेवन, माइनस का सेवन। ठीक है जी, चलो नेक्स्ट देखते हैं। ए टू वन, तो भाई टू आई की जगह पे क्या पुट करेंगे टू, और जे की जगह पे क्या पुट करेंगे वन, तो four minus three one. A two two, हाँ जी आई की जगह पे टू, जे की जगह पे भी टू, तो क्या होगा four minus six minus two. A two three, I की जगह पे टू, जे की जगह पर थ्री, तो ये आ गया फोर, ये आ गया नाइन माइनस का फाइव। नेक्स्ट क्या है ए थ्री वन, आई की जगह पे थ्री, जे की जगह पे वन, सिक्स माइनस थ्री ये आ गया three. Next A three two, I की जगह पे थ्री, जे की जगह पे टू, सॉरी सॉरी सॉरी, तो ये हो गया सिक्स माइनस सिक्स जीरो, और ए थ्री थ्री, आई की जगह पे थ्री, जे की जगह पर three, six minus nine minus three. तो लीजिए नाउ अब आपके सामने मैट्रिसेस तैयार है, आपके सामने मैट्रिसेस तैयार है। A one one, A one one की value minus one, A one two, A one two, A one one की value minus one, A one two की value minus four, A one three की value minus seven, minus seven, A two one की value one, A two two की value minus two, A two three three की value minus five, A three one की वैल्यू थ्री, ए थ्री टू की वैल्यू जीरो, ए थ्री थ्री की वैल्यू माइनस थ्री, और ये आपके सामने इसका आंसर। तो इस तरीके से बहुत ही सिंपल कंटेंट है आपके सामने जो कि आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है। अब ये मत सोचिए कि बस मैंने इतने से क्वेश्चन करा दिए खत्म। ये ब-, अभी मैं लास्ट में, क्लास के लास्ट में आपको बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे लिख के देने वाला हूं, ठीक। और प्लस आपको एनसीईआरटी का 3.1 भी कवर करना है, एनसीईआरटी का 3.1 कवर करना है पूरा का पूरा इससे, ठीक। तो अभी मैं आपको किस तरीके से मैट्रिक्स को फॉर्म किया जाता है। अच्छा, अभी मैंने टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स वगैरह भी आपको ये सब कुछ नहीं बताया, अभी उसकी जरूरत नहीं है। अभी जैसे जैसे हम क्लास में आगे बढ़ते जाएँगे सब कुछ सीखते जाएँगे। अभी फिलहाल मैंने आपको ये बताया है मैट्रिक्स क्या है, मैट्रिक्स को किस प्रकार से हम लोग फॉर्म करते हैं, उसमें क्या-क्या चीजें जरूरी हैं, जैसे उसके ऑर्डर पता करना, उसके नंबर ऑफ एलिमेंट्स पता करना, ठीक, उससे किस तरीके से मैट्रिक्स फॉर्म होती है, ये सारी चीजें, ठीक। तो अभी हमने फिलहाल यही किया है, 3.1 मैं आपको कवर करवाने जा रहा हूं अभी फिलहाल के लिए। बाकी आप इसको कवर करते रहेंगे, जो भी डाउट रहेगा मैंने अपना नंबर दे दिया है आपको, बस उस पर फोटो खींच के भेजनी है। और कोई भी डाउट है पर्सनली बस मेरे को मैसेज कीजिए, मैं आपको जूम ऐप पे वो सारे डाउट कवर कर दूंगा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट के लिए हम आगे बढ़ते हैं। चलिए बच्चों, अब ये 3.1 का लास्ट टॉपिक है जिससे आपकी 3.1 कवर हो जाएगी। इसमें क्या करना होता है, ये इक्वेट इक्वल मैट्रिक्स कहा जाता है इन्हें, इक्वल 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 मैट्रिक्स कहा जाता है इसे। इक्वल मैट्रिक्स किस तरीके से ये कॉरस्पॉन्डिंगली इक्वल होते हैं। कॉरस्पॉन्डिंग में कैसे, देखो बच्चों, जैसे अगर आप देख रहे होंगे कि यहां पे टू लिखा है तो यहां पे भी टू लिखा हुआ है, यानी अपने ही पोजीशन के बराबर में जैसा दिखाया गया है। तो इक्वेट, इक्वेट का मतलब ही क्या है कि भाई वो चीज आपस में क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। अब ये मत कहना कि सर यहाँ पे फाइव है, फाइव प्लस जेड है और यहाँ पे फाइव है, ये तो इक्वेट हुआ ही नहीं। इसको इक्वेट करना है, इसको क्या करना है, इक्वेट करना है। तो इक्वेट, इक्वेट करने के लिए हम हमेशा कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट को आपस में इक्वेट करते हैं। इसका कॉरस्पॉन्डिंग ये है, इसका कॉरस्पॉन्डिंग ये है, इसका कॉरस्पॉन्डिंग ये है, इसका कॉरस्पॉन्डिंग ये है। तो इस तरीके से हम कॉरस्पॉन्डिंग काम करते हैं। कैसे काम करते हैं, कॉरस्पॉन्डिंग। तो लीजिए समझिए, बहुत सिंपल। मान लीजिए मैंने इसको उठाया कॉरस्पॉन्डिंग में, five plus z equal to five, तो ये प्लस फाइव उस तरफ जाएगा, यानी ये प्लस का फाइव इक्वल के इस तरफ आएगा, क्या बन जाएगा, माइनस। बचपन से सीखते आ रहे हैं, फाइव माइनस फाइव जीरो, तो इसका मतलब जेड की वैल्यू कितनी हुई, जीरो। अच्छा, अब देखते हैं इसको, तो देखिए x plus y, x plus y बराबर किसके दिया हुआ है, सिक्स के। लेकिन यहां पे तो ना ही हमें x की वैल्यू पता ना y की वैल्यू पता, तो हम पता कैसे लगाएंगे। कोई बात नहीं, आप यहां से किसी एक की वैल्यू निकाल लीजिए, आपकी मर्जी है किसकी भी निकाल लीजिए वैल्यू, चाहे x की चाहे y की। मान लीजिए हमने x की वैल्यू निकाली, तो ये प्लस वाला y इक्वल के इस तरफ आके किस चीज का बन जाएगा भाई, माइनस का। तो हमारे पास x की वैल्यू क्या आ गई, सिक्स माइनस वाई। अच्छा, अब अगर आप इस वाले को इक्वेट को देखेंगे तो आपको x माइनस वाई किसके बराबर दिखाई दे रहा है, x y किसके बराबर दिखाई दे रहा है, एट के बराबर दिखाई दे रहा है। और अभी अभी रिसेंटली हमने एक काम किया है, एक्स वाई हमें एट के बराबर दिखाई दे रहा है। और अभी अभी हमें एक बात पता चली है कि जो x है वो किसके बराबर है, सिक्स माइनस वाई के। तो बस सिंपल x की जगह पे हम क्या पुट कर देंगे, सिक्स माइनस वाई, और x की जगह पे हमने ये पुट कर दिया तो बाहर कौन रह गया, बाहर रह गया y बराबर एट। अंदर मल्टीप्लाई करो, y को सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे सिक्स वाई माइनस वाई को y से मल्टीप्लाई करोगे माइनस वाई का स्क्वायर। ठीक, अब इन सारी वैल्यूज को उठा के उस तरफ ले जाएँगे तो यहाँ बचेगा जीरो, ये माइनस का वाई स्क्वायर इधर आके प्लस का वाई स्क्वायर, प्लस का सिक्स वाई इधर आके माइनस का सिक्स वाई, और ये बन गया प्लस का एट। क्या बन गया, प्लस का एट। अच्छा, अब यहाँ प्लस का एट, अब इसको अगर मैं ऐसे लिख देता हूँ तो कोई दिक्कत नहीं होगी। अब क्या करना है, आप साफ देख रहे हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमारे सामने आ चुकी है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन कैसे सॉल्व करते हैं बचपन से सीखते आ रहे हैं, आपको पता है वाई स्क्वायर के आगे यानी स्क्वायर वाली टर्म के आगे कोई भी नंबर है, अभी यहाँ पे तो कोई नंबर है नहीं, तो क्या होगा यहाँ पे वन होगा। इस वन को इस एट से मल्टीप्लाई कीजिए तो एट वन जा एट, फैक्टर कीजिए two two two, A sorry four two two one. हमें क्या चाहिए, माइनस का सिक्स चाहिए। हमें क्या चाहिए, माइनस का सिक्स। तो अगर आप गौर से देखेंगे टू टू जा फोर और टू वन जा टू, तो फोर और टू सिक्स होता है, बिल्कुल होता है। लेकिन हमें जो सिक्स चाहिए वो कैसा चाहिए, माइनस का। कैसा चाहिए, माइनस का। तो मैंने क्या देखा कि अगर मैं फोर को भी माइनस ले लूँ और टू को भी माइनस ले लूँ तो minus four minus two minus six easily बन जाते हैं। तो सिंपल वाई स्क्वायर, क्या मैं इसे माइनस का फोर वाई और माइनस का टू वाई लिख सकता हूं? क्यों? क्योंकि माइनस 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 का minus four minus two minus का सिक्स प्लस एट। अच्छा, एट का फैक्टर अभी अभी हमने क्या बनाया, फोर और टू, तो मैं इसे फोर इंटू टू भी लिख सकता हूं। अब देखिए इस वाले में क्या कॉमन आ रहा है, वाई। तो जब वाई कॉमन ले लिया, दो में से एक वाई कॉमन लिया, बचा एक वाई माइनस क्या बचा, फोर। अच्छा, इन दोनों में क्या कॉमन आ रहा है, देखिए कॉमन आ रहा है टू, लेकिन मुझे कॉमन ऐसा लेना है ताकि ये बन सके, तो मैं माइनस का टू कॉमन लूँगा। क्यों लूँगा माइनस का टू कॉमन? ताकि भाई यहाँ पे y plus का है तो ये भी y किसका हो जाएगा, प्लस का। और फोर कैसा चाहिए मुझे, माइनस का, इसलिए मैंने माइनस का टू कॉमन लिया है ताकि जो ये प्लस का फोर है वो कौन सा फोर बन जाए, माइनस का फोर बन जाए। तो लीजिए आप सिंपल वापस कॉमन ले सकते हैं आप, y minus four common लिया आपने तो अंदर क्या बचेगा, y और यहाँ पे माइनस का टू, यहाँ पे माइनस का टू। तो बहुत सिंपल है। बाकी y minus four, अब एक बार इसको जीरो के बराबर रखिए और एक बार इसको जीरो के बराबर रखिए, तो y की वैल्यू फोर और y की वैल्यू प्लस का टू, माइनस का फोर वहां आके प्लस, माइनस का टू यहां आके प्लस का टू, तो y की वैल्यू फोर और y की वैल्यू टू, यानी y की दो वैल्यूज आई हैं। तो इसका मतलब अगर y की दो वैल्यूज हैं तो x की भी दो वैल्यूज होंगी। कैसे होंगी देखेंगे। हाँ जी, if y is equal to four, अगर y four है तो x तो आपको अभी भी पता ही चला था थोड़ी देर पहले कि इतना ऐसी वैल्यू निकाली हमने, तो पुट कीजिए y की वैल्यू क्या पुट करेंगे फोर यानी टू। यानी कि बच्चों हमने क्या देखा कि अगर y की वैल्यू फोर है तो x की वैल्यू क्या होगी टू, और इफ अगर y की वैल्यू है टू तो अब अंडरस्टूड है सीधी सी बात, तो y की वैल्यू x की वैल्यू क्या आ जाएगी फोर आ जाएगी। यानी अगर y की वैल्यू फोर है तो x की वैल्यू टू और y की वैल्यू टू है तो x की वैल्यू फोर। तो इस तरीके से हमें इसके अंदर x, y और z find करना था, जो कि हम फाइंड कर चुके हैं कि x की वैल्यू हमारी आ चुकी है फोर और टू, y की वैल्यू आ चुकी है कितनी भाई, भाई फोर और टू। किस तरीके से, अगर y four है तो x to और अगर y to है तो x four, और z का परमानेंट वैल्यू क्या रही भाई जीरो। तो इस तरीके से आपका ये पूरा का पूरा क्वेश्चन है, इसे कवर करेंगे, उसके बाद फिर मैं इस क्वेश्चन के ऊपर काम करूंगा। ठीक, इसका अपने नोटबुक में कवर कर लीजिए सभी बच्चे, ठीक है। बाकी हम आगे बढ़ते हैं। हाँ जी बच्चों देखेंगे जरा, अब ये हमें दिया गया है इक्वल मैट्रिक्स, और आपको अच्छे से पता है कि किसको कैसे कंपेयर करना है, मैंने बता रखा है आपको, कॉरस्पॉन्डिंग कंपेयर करते हैं हम हमेशा। चलिए, तो a minus B को माइनस वन और टू ए प्लस सी को फाइव के बराबर, ठीक है। अच्छा, फिर टू ए माइनस बी को जीरो के बराबर और थ्री सी प्लस डी को थर्टीन के बराबर, ऐसे ही रहे। अच्छा, अब ए बी ए बी इसको इक्वेशन मानेंगे फर्स्ट, इसको इक्वेशन मानेंगे सेकंड। अब ए सी और सी डी इसको आप मान लीजिए थर्ड और इसको मान लीजिए आप क्या भाई, आप इसको मान लीजिए फोर्थ, ठीक। अब देखिए इन दोनों में तो सिमिलैरिटी है, लेकिन इन दोनों में सिमिलैरिटी नहीं है, तो क्या किया जाए, तो बहुत सिंपल, पहले हम फर्स्ट और सेकंड को सॉल्व करेंगे। तो लिखेंगे solve equation first and second.
तो a minus b is equal to minus one, two a minus b is equal to zero. आप सभी को एलिमिनेशन मेथड बहुत अच्छे से पता है, टेंथ क्लास में आपने किया है। देख सकते हैं आप b वाली वैल्यू सेम है तो बस हम साइन चेंज करेंगे, ये प्लस का है तो माइनस, माइनस का है तो प्लस, प्लस का है तो माइनस। अच्छा, ये प्लस ये माइनस कैंसिल आउट, ये माइनस का a ये प्लस का a, तो माइनस का a minus zero minus one, minus का वन, और आप अच्छे जानते हैं माइनस से माइनस कैंसिल आउट, a की वैल्यू कितनी आ चुकी है वन, a की वैल्यू कितनी आ चुकी है वन। तो बस सिंपल, अब इस a की वैल्यू को आप चाहे तो इक्वेशन फर्स्ट में, आप चाहे तो इक्वेशन सेकंड में, किसी में भी रख सकते हैं। तो मान लीजिए मैं कहता हूं put a in equation first, तो हाँ जी फर्स्ट इक्वेशन क्या है हमारे पास, a minus b is equal to minus one, ये हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन है। तो a की वैल्यू अभी अभी हमने कितनी निकाली है, वन निकाली है, तो बस b की वैल्यू चाहिए, तो माइनस वन इस तरफ आके प्लस, माइनस बी इस तरफ जाके प्लस, तो b की वैल्यू कितनी आ चुकी है टू, तो a की वैल्यू वन, b की वैल्यू टू। अब उठाइए थर्ड इक्वेशन को, now in equation third, in equation third, third equation देखिए टू ए प्लस सी बराबर फाइव। हाँ जी, टू ए की वैल्यू तो आपको पता है कि वन है, तो हमने यहाँ पे वन पुट कर दिया। हाँ जी, टू वन ज़ा two plus c is equal to five plus two equal के उस तरफ जाएगा और वैल्यू क्या बनाएगा थ्री। तो हमारे पास c की वैल्यू आ चुकी है कितनी, थ्री वैल्यू आ चुकी है। कितनी वैल्यू आ चुकी है, थ्री। अब आपको अच्छे से पता है कि अब हमें क्या निकालना है, d। तो बस हाँ जी, now in equation, now in equation fourth, fourth equation है आपके पास three c plus d is equal to thirteen, three c plus d is equal to thirteen, और c की वैल्यू आप अच्छे से जानते हैं कितनी है, थ्री है। पुट किया, थ्री थ्री ज़ा नाइन, हाँ जी, d की वैल्यू प्लस नाइन, इस तरफ आके माइनस, और ये वैल्यू क्या बन चुकी है फोर। तो लीजिए आपके पास सारी वैल्यू आ चुकी है, a की वैल्यू वन, b की वैल्यू टू, c की वैल्यू थ्री और d की वैल्यू फोर, वन टू थ्री फोर, ये सारी वैल्यू आपके पास आ चुकी हैं। तो इस तरीके से ये इक्वल मैट्रिक्स है जो कि 3.1 का है, मैट्रिक्स के 3.1 का है। तो आपको एनसीईआरटी जिन बच्चों के पास अगर बुक है तो बहुत अच्छी बात, और अगर बुक नहीं है बच्चों आपके पास तो आप सभी बच्चे एनसीईआरटी बुक्स ऐप डाउनलोड कर लेंगे, इसका व्हाइट कलर का लोगो होता है, ठीक है, व्हाइट कलर का इसका लोगो है, ठीक। आपको ऊपर ये जैसे आप सर्च करेंगे प्ले स्टोर वगैरह पे तो ये आपको वहीं मिल जाएंगे। तो एनसीईआरटी बुक्स डाउनलोड कर लेंगे और 12th class के थर्ड चैप्टर का 3.1 आप निकालेंगे और उसको सॉल्व करके मेरे व्हाट्सएप नंबर व्हाट्सएप नंबर पर अपना होमवर्क कल सेंड करेंगे। और जिनका जो डाउट है वो अपना डाउट भी सेंड कर सकते हैं। जब भी नेक्स्ट क्लास, यानी कि जब जैसे जैसे मैं नेक्स्ट क्लास लेता रहूंगा तो उन नेक्स्ट क्लासेस में आपके इन सारे डाउट्स को पहले क्लास में कवर कराया जाएगा, then फिर मैं आगे के टॉपिक्स को कवर करूंगा, ठीक। तो आपको ये बिल्कुल भी सोचना नहीं है कि डाउट आ गया तो कैसे डाउट लेंगे, तो डाउट लेने के यहाँ पे पूरे आपके यानी कि पूरी व्यवस्था कर दी गई है, पूरे मैनेजमेंट है कि हाँ जी आपको कोई डाउट है व्हाट्सएप पे कीजिए, और आपको उसी वक्त सॉल्व करवाना है तो फिर मैं जूम ऐप पे आपके लिए अवेलेबल हूँ हर समय, ठीक। फिलहाल आप इस नंबर पे अपना होमवर्क डेली बेसिस पे भेजेंगे और आपकी क्लासेस अल्टरनेटिव डेज पे जैसे टीटीएस एमडब्ल्यूएफ चल रही हैं तो इसी तरह चलती रहेंगी। जैसे आज है आपकी तारीख, आज सात तारीख है, आज सात तारीख है, मंगलवार है, तो टीटीएस में ही आपकी क्लासेज रहेंगी five to five to six, five to six आपकी क्लासेस रहेंगी टीटीएस में, रेगुलर बेस में टीटीएस, ठीक है बच्चों। तो चलिए आज की क्लास यहीं ओवर करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम थ्री पॉइंट टू के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कुछ बढ़िया क्वेश्चंस आगे के लिए पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए।